और हमारे ये भाई हमसे इतना डर जाते हैं, इतना सहम जाता है बंदा कि ये बोलता है यार मेरे से ना हो पाएगा, मैं निकल रहा हूं यहां से। तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back, back the welcome और स्वागत है आपका एक बिरान न्यू गलत सीन से भरे पड़े PUBG the mobile game play video में। अब इस मैच में यार मैं अपनी पेटी बनते देख पा रहा था हर बार, मतलब हर बार ऐसी जगहों पे फंस रहा हूं जहां पे पेटी बनना लगभग तय हो जाता है और बहुत दिक्कतें भी होंगी, लेकिन यार जैसे तैसे करके कुछ ना कुछ जुगाड़ भिड़ा के जीतने की कोशिश करेंगे। खैर फिलहाल यहाँ अमेजिंग पार्क आए हैं और हमारे साथ साथ चार पांच बंदे और आए हैं।
Enemies ahead.
एक लेफ्ट में भी उतरा है।
और हमारे ये भाई न जाने क्या समझ के सोलो वर्सेस स्क्वाड खेल रहे थे और उतरे इतनी गलत जगह कि यार फंस गए वहीं पे भाई और सीधा वहीं पे पेटी बन गई। खैर इन भाई के अलावा चार बंदे और आए होते हैं और मैं अपनी ये मनपसंद जगह में चढ़ जाता हूँ। यार ये, ये जगह बहुत खतरनाक लगती है मुझे। अब देखो मुझे पता है लेफ्ट साइड से एक बंदा बैरल पटका रहा है, मुझे क्या करना चाहिए, यहां से उतर के कहीं ढंग की जगह पे जाना चाहिए, लेकिन मैं बहुत बड़ा ढीठ हूं। और अब यहां पे मेरी पेटी बनने वाली है, वो भी किस चीज की वजह से, सिर्फ और सिर्फ मेरी ढीठता की वजह से। इसलिए बोलता हूं यार ये ढीठता मुझे कभी ठिलाएगी जरूर, और कई बार ठिला भी चुकी है। लेकिन देखो हम फिर भी इतने ढीठ है कि ऊपर ही रिवाइव रिवाइव खेल रहे हैं और मैं बस कोशिश कर रहा हूं कि यार रिवाइव हो जाऊं, जैसे तैसे हीलिंग पे लूं, उसके बाद यार सबकी पेटी बना के रख देंगे। तो मैं धड़ पर रिवाइव हो जाता हूं, एक मेड किट भी पड़ी होती है यार और लगाने लगता हूं उसे, लेकिन ये लोग हमला कर देते उतने में ही।
हेलमेट वैसे नहीं था। चलो मौन के लिए। एक नीचे है हाँ। ऑल डेड।
और रिवाइव होते ही यार चारों के चारों बंदों की पेटी बन जाती है। अब किस्मत सही चल गई क्योंकि यार हेलमेट हुलमेट कद्दू भी नहीं था और ये दो बंदे तो उड़ते हुए आते और इनकी लगभग हवा में ही पेटी बना देता हूं मैं।
और देखो जब आप ये उछल कूद करके उड़ते हुए आते हो तब यार एम इतना खराब हो जाता है कि क्या ही बताऊं। कहीं पे गोली चलाओगे कहीं पे गोली लगेगी, अगर किस्मत सही रही तब जाके गोलियां लगती हैं। लेकिन देखो मैं तो यहीं ऊपर बैठा था और मेरा सपरे हमेशा की तरह सस्ता ही था, लेकिन किस्मत साथ दे गई और चारों के चारों बंदे ठिल गए। तो वहां पे पोचंकी के बगल में जो अमेजिंग पार्क था वहां से मैं सीधा मिल्टी एरिया आता हूं। देखो कहां से कहां आना पड़ता है यार किल लेने के लिए, यही होता है यार। देखो लालची हो तो ऐसे ही हरकत करनी पड़ती है। और यहां पे आके मुझे एक बंदा ओपन में भगते हुए दिखता है। और देखो इस बंदे के टीममेट्स बहुत चालाक होते हैं, बेचारे अकेले बंदे को ओपन में भेज दिया, बोला कि भैया गाड़ी लेके आओ, वही कर रहा था मेरे ख्याल से, और हमने पकड़ लिया भाई को बिल्कुल।
और है।
और इनका एक बंदा तो यार रास्ते में ठिल गया और बाकी के बंदे बिल्कुल छत में बैठ के मजे से कवर के पीछे बैठ के डीपी पटका रहे होते हैं। तो देखो एक बंदे को मैं धैड़ पैड़ नॉक करता हूं और अब टाइम आ गया है अंधा रस करने का। और यहाँ पे जो सीन होंगे ना बहुत ही गजब होंगे।
यही है ऊपर।
अब ये सीन बहुत ही बढ़िया है। देखो मिलिट्री ऐसी जगह है जहां पे भी लेट हो गए यार आप एक खतरनाक सांप बन जाओगे, क्योंकि झाड़ी जंकट यहाँ पे इतना दबा दबा के है कि क्या ही बताऊं। तो यहाँ पे टोटल तीन बंदे बैठे होते हैं, एक बंदे को रोड पे पकड़ लिया था, तो दो बंदे ऊपर ही होते हैं, दोनों को मैं ऊपर ही नॉक कर देता हूं। और हमारा ये तीसरा बंदा छत से बिल्कुल पूरी चौड़ में भैया छलांग लगाते हैं और छलांग लगाने के बाद आगे आके गोली चलाने के बजाय भाई सांप बन जाते हैं। सही है यार, मतलब गोली गोली चलने लगे, धैड़ पैड़ नीचे कूदो और सांप बन जाओ। लेकिन क्योंकि यार कूदने की आवाज आ ही गई थी मुझे तो सांप दिख भी गया। खैर इसी के साथ मिलिट्री एरिया आते ही मेरे को चार किल और मिल जाते हैं और अब और जगह भटकूंगा ताकि और किल ले सकूं। लेकिन उससे पहले हम धड़ पैड़ बात कर लेते हैं हमारे स्पॉन्सर की। तो यार इस ऐप या फिर वेबसाइट का नाम है एक एक्सबेट, जिसकी मदद से आप कई सारे गेम्स और मिनी गेम्स खेल सकते हो। साथ ही साथ इस पे आप कई सारे स्पोर्ट्स जैसे क्रिकेट, फुटबॉल, वॉलीबॉल, बास्केटबॉल और, और भी कई सारे स्पोर्ट्स पे बेट लगा सकते हो और अपनी प्रिडिक्शन स्किल्स के थ्रू पैसे अर्न कर सकते हो। और आपको मेरा प्रोमो कोड यूज करने पे सात हजार रुपये तक का बोनस मिलेगा। तो हाँ यार, अगर आपको इस सब चीज़ों का शौक है तो आप इसको ट्राई करके देख सकते हो। इसकी लिंक कमेंट सेक्शन में होगी, बिल्कुल टॉप में।
और इस ऐप में अगर आप रजिस्टर करते हो तो यार मुझे इंस्टा पे टैग जरूर कर देना, क्योंकि हर दो दिन में एक लकी विनर को गूगल गिफ्ट कार्ड मिलेगा, जिससे आप यूसी खरीद सकते हो या सुपर चैट में बहा सकते हो। खैर उसके बाद मैं दोबारा से अमेजिंग पार्क पहुंच जाता हूं
खड़े हैं।
Enemies ahead!
अपने कोने में।
और यहाँ पे आके देखता हूँ यार एक गाड़ी पड़ी है और गाड़ी के आगे जो पत्थर है उसके पीछे एक बंदा बैठा पड़ा है। अब देखो जिस हिसाब से ये भाई खड़े थे, इससे सिर्फ एक ही बात पता चलती है, अमेजिंग पार्क में कोई ना कोई बैठा जरूर है। और जहां तक मेरे को याद है यार, ये वही अमेजिंग पार्क है जहां पे मैं सबसे पहले उतरा था और पांच बंदों की पेटी बनाई थी। लेकिन मेरे को कोई दिक्कत नहीं यार, उसी जगह पे आके दोबारा किल मिलेंगे तो दिक्कत किधर आ रही है, केडी बढ़ेगी अपनी। तो पहले मैं सबसे पहले इन सस्ते घरों पे आता हूं, क्योंकि आगे कितने बंदे बैठे हैं, किधर बैठे हैं किसी को नहीं पता, और यहां से गोलियां चलाने की कोशिश करने लगता हूं फिर। और यहाँ पे अपने सस्ते छह एक्से में दो बंदे नॉक कर देता हूं। और वो बंदा जो ऊपर चढ़ा था छज्जे में, भाई पता नहीं कहां पे एक एम पटका रहे हैं, मेरे ख्याल से किसी बोट को दूर पेल रहा था वो। खैर जो भी हो, दो बंदे नॉक कर दिए। अब जितने भी बंदे होंगे यार घुस के ही पेलना पड़ेगा और रिवाइव वगैरह भी हो रहे होंगे। तो मैं धड़ पेड़ गाड़ी लाता हूँ यहाँ पे।
देखिए राइट। आया है। गाड़ी आई।
अब आते टाइम मैं दो बंदे नॉक करता हूं, लेकिन जैसे मैं यहां पहुंचता हूं ना भाई, हर कोई छुप चुका होता है, ना जाने कहां पे जाके कैसे गायब हो गए ये लोग। लेकिन जो दो बंदे नॉक किए थे उनमें से किसी की भी किल नहीं मिली। बस यहां पे आके एक बंदे को पकड़ लेता हूं मैं और उसकी सीधा पेटी बनाता हूं, क्योंकि यहां पे यार गायब हो जा रहे बंदे। और दोबारा से मैं अपनी मनपसंद जगह पे आ जाता हूँ यार, यहाँ पे बिल्कुल मजा टाइप आ जाता है। अब देखो ये लोग नीचे नीचे कूदे हैं और मैं यहीं पे रहूंगा, क्योंकि नीचे गया अगर तो ये कहां से घूम के कब पेल देंगे कद्दू पता नहीं चलेगा। तो नीचे से फुटी स्टेप आ रहे थे, मैं नेट नूट करता हूं और कुछ भी नहीं उखड़ता नेट से। और ये शायद मैं पहली बार कर रहा हूं पीले धुएं में एडजस्ट। और इस बार भैया चाहे कुछ भी हो जाए रिवाइव होने नहीं दूंगा यार, घुस के ही पेलना पड़ेगा हमें।
हाँ नीचे यहीं पे है।
और यहाँ पे सीन ऐसे होते हैं यार, इस स्क्वाड के अलावा एक गाड़ी भी गई थी यहीं कहीं से। तो देखो ओपन में जाऊँगा तो मैं भी ठेल सकता हूँ, लेकिन पेटी बनानी भी जरूरी है। और इस स्क्वाड के तीन बंदों की मैं पेटी बना चुका हूँ, फ्लेयर भी आ रखी थी यहाँ कहीं, न जाने किसने मंगाई है। तो देखो तीन बंदे ठिल गए, लेकिन एक बंदा अभी भी यहीं कहीं बाकी है। और देखो वो बंदा सीधा पेटी बनाएगा, मतलब गोली चलनी चाहिए तब तक पेटी न बने जब तक वो हम पे भी लागू होता है, हमारी भी पेटी बनेगी सीधा। तो ध्यान से रहेंगे, ठीक है, मजाक कर रहा हूँ यार, उछल कूदी में बिल्कुल रह रहा हूं मैं यहाँ पे। और बंदा होता कहाँ है देखो यार आप, क्या ही सीन करता है वो।
पड़ेगा हमें जोन में भी जाना है भाई। नेट किसने किया? उड़ गया उड़ गया उड़ गया वो उड़ गया वो। उड़ा है वो। मैंने देखा उसे उड़ते हुए।
और हमारे ये भाई हमसे इतना डर जाते हैं, इतना सहम जाता है बंदा कि ये बोलता है यार मेरे से ना हो पाएगा, मैं निकल रहा हूं यहां से। तो बंदा वो उड़ने वाली मशीन में बैठता है और भाई उड़ के गायब बिल्कुल। मैं भी ढीठ था, मुझे पता था हवा में कद्दू भी नहीं पेल पाऊंगा मैं उसे, लेकिन फिर भी गोलियां बर्बाद करता हूं। और देखो ये ओपन में लूटना मूर्खता है, लेकिन ढीठ है, हम तो ओपन में भी लूटेंगे। लेकिन मेरे से ज्यादा ढीठ मेरे आस पड़ोस में रहने वाले लोग हैं। ठीक है, बोला गया है भैया घर पे रहो, फालतू टाइम पास के लिए बाहर मत निकलो। और आपने सुना होगा, अगर मुझे नहीं पता, मैं पूरी जान लगा के चिल्ला रहा था ताकि उनकी आवाज ना आए, भाई घर के सामने आके बातें पेल लें, ठीक है, बातें करे जा रहे हैं और मुझे लग रहा है सुन भी रहे होंगे, सुनने दो भाई, घर पे रहो यार। देखो अगर काम नहीं है बेफालतू में मस्ती के लिए मत निकलो यार, घर पे रहो, सतर्क रहो, सावधान रहो। खैर जो भी उसके बाद मैं वहां से निकल जाता हूं, इनकी बातें तो चलती रहेगी, अपना काम आगे बढ़ना चाहिए, सस्ती कमेंट्री आगे बढ़नी चाहिए।
ओ भाई यहीं लड़ाई हो रही है। ये वही लौंडे ये वही लौंडे। वे भाई यहीं पे डैमेज
और यार मानो या ना मानो, मैं यहां पे सिर्फ और सिर्फ इस तरफ मैं सिर्फ और सिर्फ उस बंदे को ढूंढने आया था जो उड़ के चला गया था। अलग लेवल की ढीठता है मेरी भी। अब ये दो बंदे तो वो होते नहीं, लेकिन मुझे कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि यार दो किल फालतू में मिल गई, फ्री में मिल गई, तो दिक्कत किधर आ रही है। लेकिन देखो ये जगह भी झाड़ी झंकट से भरी पड़ी है, कोई भी कहीं पे भी लेटा हो सकता है। तो मैं धैड़ पैड़ जिसको नॉक किया था उनकी पेटी बनाता हूं और इधर गटका गुटका की साइड आ जाता हूं। और यहाँ पे भी आगे वाले घरों पे बंदे बैठे पड़े हैं। अब यहाँ पे यार मुझे घरों पे रहने में सिर्फ एक ही बात का डर होता है कि यार बाकी के बंदे मुझे नेट से ना पेल जाएं। मैं तो किसी का कुछ नहीं उखाड़ पाऊंगा नेट करके, लेकिन यार वो लोग पेटी भी बना देते हैं कभी-कभी।
और जब ये मेरे मुंह के सामने फटता है ना नेट, मैं हाथ जोड़ता हूं भाई, मैं बोलता हूं भैया हमसे ना हो पाएगा। मैं इधर कोने में आके लेट जाता हूं, बिल्कुल फटके चार हो गई होती है, क्योंकि देखो वो नेट अगर अंदर आ जाता ना तो ये लोग अंधा रस करते, और कितने बंदे बैठे पड़े हैं कद्दू भी नहीं पता। तो मैं थोड़ी देर वहां बैठता हूं, फिर बोलता हूं नहीं यार ऐसे किल और केठी नहीं बढ़ेगी, तो मैं दोबारा उठता हूं और यहाँ दरवाजे पे ठीपी पी लेने लगता हूं। अब ये लोग काफी देर तक ना ही पीक करते हैं ना ही नेट करते हैं, तो करना क्या यार, हम ही अंदर घुसेंगे और पेलने की कोशिश करेंगे, और होंगे यहाँ पे भी गलत सीन।
तो है। मारने
अब यहाँ पे हम दोनों बच जाते, लेकिन ऐसा होना नहीं चाहिए था। सीन क्या होता है, वो बंदा छत के ऊपर से, सीढ़ियों के ऊपर से गोलियां पेल रहा होता है, अंधा प्री फायर। मैं बोलता हूँ यार हम्म, ये प्री फायर देगा, हम भी प्री फायर देंगे। प्री फायर देते हुए ऊपर की तरफ मुंह करता हूं, बाद में पता चलता है ऊपर कोई है ही नहीं, बंदा नीचे कूद चुका होता है। और जब मैं नीचे जाता हूं गन रिलोड पे चली जाती है। मैं बोलता हूं भैया हमसे ना हो पाएगा, बाहर निकलता हूं, दरवाजा बंद करता हूं, गन को रिलोड करता हूं, और जैसे तैसे करके पेल देते हैं हम इन्हें मिलजुल के। खैर जो भी हो, उसके बाद यहाँ पे काफी देर में रुका रहता हूँ, क्या पता सांप सूप मिल जाए बोल के, लेकिन कोई भी नहीं मिलता। और बढ़िया बात यह है कि यार ए डब्ल्यू एम मिल चुकी है। अब याद रखना वो जो बंदा भगा था उससे हम पंगे जरूर लेंगे, उसकी पेटी जरूर बनाएंगे। देखो यार होंगे उसके साथ गलत सीन भी, लेकिन फिलहाल यहाँ एक बंदा कैंप करके बैठा होता है, होल्ड करके बैठा होता है, तो इस भाई को पेलने के लिए हम भी अंदर घुस जाते हैं।
घुसूं?
और यहाँ पे मैं प्री फायर नहीं दूंगा यार, मैं ठिलना नहीं चाहता। पहले भी गलत सीन हो गए हैं, इस बार घुस के ही गोलियां चलाएंगे सीधा। अब आपने सुना होगा ऊपर पहाड़ी की तरफ कोई एम टू फोर नाइन पटका रहा होता है, सौ गोलियां चला रहा होता है, और वो गन्ना अपना पूरा गेम बदल के रख देगी।
क्या हुआ?
और ये चीज मैं आज तक नहीं समझ पाता हूं यार, ये बोट लोग कैसे कैसे जिंदा रह लेते हैं आखिर तक, हमसे नहीं हो पाता कभी-कभी इतना। खैर जो भी हो, एम टू फोर नाइन वाले बंदे पहाड़ पे चढ़े बैठे थे, तो मैं भी स्कोप वगैरह खोलता हूं, देखता हूं कहाँ है।
उसी के ऊपर थे।
और जिस रफ्तार से वो लोग भग के आ रहे थे ना, मैं समझ गया यार यहाँ पे अगर मैं रुका थोड़ी देर और तो मेरी सीधा पेटी बनेगी। और भाई पे थी भी एम टू फोर नाइन तो यार सौ की सौ गोली पेटी में भर देता वो मेरी। खैर जो भी हो, यहाँ पे जोन नहीं होता तो मैं बोलता हूँ ठीक है यार जोन की तरफ चलेंगे। अब याद रखना उस बंदे पे एम टू फोर नाइन थी और मेरे पे क्या है, मेरे पे गाड़ी पड़ी है, तो मैं गाड़ी निकालूंगा और यार गाड़ी और एम टू फोर नाइन का रिश्ता बहुत ही गलत होता है।
मैं पेट्रोल भर रहा हूँ। भाई
और यहाँ पे मुझे जिस चीज का डर होता है यार वही चीज होती है, वो भी बंदा लेटा पड़ा होता है। अब देखो भाई वैसे भी एम टू फोर नाइन पटका रहे हैं ऊपर से लेट के, तो यार वो सारी की सारी गोली हमारी गाड़ी में भर देता है। बंदे की मैंने पेटी तो बना दी लेकिन अपने पे गाड़ी नहीं है, तो मैं क्या चाह रहा होता हूँ वापस लेफ्ट वाले घरों पे जाना चाह रहा होता हूँ, लेकिन फिर से यार जोन नहीं होता वहां पे, तो बर्बादी हो जाती है समोक की।
और राइट में है वाला।
और तांबे पे सुहागा करने के लिए राइट से कोई बंदा एयूजी भी पटका रहा होता है। अब देखो सीन क्या होता है, लेफ्ट वाला मैं घर इसलिए छोड़ता हूं क्योंकि मुझे पता था ये लोग ऊपर से आएंगे और पहाड़ी से उस घर पे गोलियां पेलना बहुत आसान होता है, लेकिन यार ये लोग बहुत जल्दी आ चुके होते और हमें रास्ते में ही पकड़ लेते हैं। और अब लेफ्ट वाले घरों पे जोन भी नहीं बचा होता, तो ओपन में ही जुगाड़ भिड़ाने होंगे। और ये थे हमारे एम टू फोर नाइन वाले भाई के जहरीले टीममेट। ये बंदा भी लेटा पड़ा है ऊपर पे। तो देखो इस भाई को मैं सीधा सीधा दो गलती से हेडशॉट मारता हूं, मतलब रिवाइव क्या, रिवाइव का नाम भी नहीं ले सकते थे ये लोग। जब तक भाई ने बोला होगा अरे भैया रिवाइव देना जरा, तब तक भाई की पेटी बन गई थी। खैर उसके बाद मैं जोन में घुसता हूं जैसे तैसे करके, गाड़ी के नाम पे कद्दू कुछ नहीं है और बिल्कुल ओपन में फंसे हम।
पहाड़ी पे जा रहा
और अब दिक्कतें और भी ज्यादा बढ़ गई है। ऊपर एक बंदा है और जो जिस हिसाब से उसके हाथ में गन थी, मैं समझ गया यार एम के चौदह पड़ी है भाई पे। तो देखो संभल के रहना होगा, लेकिन दिक्कत यह भी है कि यार राइट में भी कोई बैठा है और राइट में कौन बैठा होता है देखो यार आप खुद।
है। दो एक हेड में मारी बस। अरे पता नहीं कहाँ वहाँ पे। एक हाँ बना।
और देखो जिस बंदे ने मेरे टीममेट को नॉक किया, ये सेम टू सेम वही बंदा होता है जो वहां से उड़ के भाग गया था, क्योंकि इस भाई को मैंने पहले नॉक किया था उन सस्ते घरों से, लेकिन किल कभी भी नहीं मिली बंदे की। तो देखो वो बंदा वहां से भगा और अब आखिरी जोन में आके भाई हम ही को तंग कर रहे हैं। काश वहीं पे पेटी बना पाता यार, दिक्कतें बहुत कम हो जाती। लेकिन कोई नहीं यार, डेड पैड मैं रिवाइव वगैरह देता हूँ, यहाँ पे कोई गोली नहीं चलाता, सब अपने में ही लगे हैं, पता नहीं क्या ही कर रहे हैं। और लगभग हमेशा की तरह जोन अपने को फिर से धोखा दे बैठता है। अब देखो ऊपर पे एक बंदा बाकी है जिस पे एम के चौदह पड़ी है, राइट पे एक बंदा बाकी है जो अमेजिंग पार्क से उड़ के भाग गया था और उस भाई पे एयूजी पड़ी है। लेकिन देखो इन दोनों गन से खतरनाक गन तुम्हारे भाई पे पड़ी होती है, तुम्हारे भाई पे ए डब्ल्यू एम पड़ी होती है बिल्कुल।
के पास लेटा हुआ है।
Enemies ahead!
वो वहीं पे है आगे।
अब हमारे सामने वाले भाई अमेजिंग पार्क से उड़ के जरूर भग लिए थे, लेकिन यहां से कहीं पे भी नहीं जा सकते हैं। और आखिरकार जाके जिस बंदे का पीछा न जाने कहां तक किया, कहां से किया, उसकी पेटी बन जाती है। सही है यार, मतलब जो बंदा मुंह के सामने से भगा उस बंदे को आखिर में पेला, मजा टाइप ही आ गया बिल्कुल। तो बस भाई लोग यार आज के वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। अगर यहाँ पे मेरे पे ए डब्ल्यू एम नहीं होती और वो जो बंदा पत्थर पे लेटा पड़ा था, अगर मैं उसे नहीं पेल पाता एक ही गोली में, अगर किस्मत साथ नहीं देती वहां पे, तो यार जीतना बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो जाता, क्योंकि यार फिर एम के चौदह से और ए यू जी से ये दोनों के दोनों हम पे ही गोलियां पेलते, लेकिन बच गया यार, मजा टाइप आ गया। तो बस भाई लोग यार आज के वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। और यार लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना। देखो ये बात हर बार बोलनी पड़ती है, ये यूट्यूब का रूल है बिल्कुल, अगर तुम वीडियो बना रहे हो तो ये बात बोलना जरूरी है, लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो आज के वीडियो में इतना ही भाई लोग यार, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जाते जाते एक एक्स बेट चेकआउट करना मत भूलना, उसके लिंक कमेंट सेक्शन में होगी बिल्कुल टॉप में। तो कल मिलते हैं यार, बाय बाय।